Assalamualaikum दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुवैत की कुछ बड़ी अपडेट आप तमाम दोस्तों के साथ शेयर करने वाले हैं और ये अपडेट आप तमाम दोस्तों के लिए बहुत ही ज़्यादा अहम और बड़ी होने वाली है। तो अगर आप कुवैत में रहते हैं और कुवैत के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों वीडियो पसंद आए लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपडेट की तरफ। पहली खबर यह है कि कुवैत नेशनल असेंबली ने बुध को निजी एरिया में कफीलों को कर्मचारियों के साथ बातचीत करने की अनुमति देने के सरकार के प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया है ताकि अनिवार्य लॉकडाउन के दौरान सैलरी में 50 परसेंट अधिकतम यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा या बिना मुआवजे के छुट्टी को कम किया जा सके। इसके बाद संसद में इस बिल को लेकर 48 सांसदों ने जो है वो मतदान किया है, जिसमें से 34 सांसदों ने इस बिल के खिलाफ मतदान किया है यानी कि वोट दिया है, जबकि 13 सांसदों ने इस बिल के हक में वोट दिया है, जबकि एक सांसद ने किसी भी तरह कोई वोट नहीं दिया है। बिल निजी एरिया में कफीलों को अनिवार्य लॉकडाउन के दौरान सभी या उनके कुछ कर्मचारियों के 50 परसेंट अधिकतम यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा या फिर बिना मुआवजे के छुट्टी को कम करने के लिए बातचीत करने की इजाज़त देता है। यानी कि अगर आपकी छुट्टी कम की जाती है बिना मुआवजे के या फिर आपकी सैलरी जो है वो पचास परसेंट काटी जाती है तो ऐसी सूरत में आप अपने कफील से बात कर सकते हैं। जो बात पर जो इत्तेफाक पर दोनों ही तैयार होंगे उसी के मुताबिक फिर कॉन्ट्रैक्ट जो है या फिर एग्रीमेंट जो है वो किया जा सकता है। इसके अलावा आपको बता दें कि कुवैत सरकार जो कुवैती शहरी प्राइवेट एरिया में काम कर रहे हैं जिनकी सैलरी कोरोना वायरस की वजह से कटेगी उनको कुवैत हुकूमत जो है वो सब्सिडी देगी और उनका जो भी नुकसान होगा उसका पूरा मुआवजा कुवैत सरकार कुवैतियों को देगी। अगली खबर यह है कि कुवैत के हावली सिक्योरिटी एहलकारों ने एक इंडियन शहरी को 500 शराब की बोतलों के साथ गिरफ्तार किया है, जो अपने निजी ग्राहकों को बोतलें देने के लिए जा रहा था। अगली खबर यह है कि कुवैत अहमदी सिक्योरिटी फोर्सेस ने फिंटास एरिया में शराब की फैक्ट्री चलाने वाले चार नेपाली शहरियों को गिरफ्तार किया है, जिसमें सिक्योरिटी फोर्सेस ने पहले एक नेपाली शहरी को गिरफ्तार किया और जब उसके साथ पूछताछ की गई तो उसने तीन और नेपाली शहरियों का एड्रेस वगैरह बताया, जिसके बाद टोटल चार नेपाली शहरियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। उनके खिलाफ जो भी कानूनी कार्रवाई होगी वो की जाएगी।